बिस्विल्ला रख्मान अलोहीम, असलाम अलेकूम, क्या आने आप सब के, आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान रेसिपी लेकी आई हूं, आलो के कटलेट्स की, इसके लिए मैंने आलो लिए आदा किलो इनको बाइल कर लिए, प्यास लिए, दो तेंगानी साइस के, इनकी भ बाइल के लिए, पासिज में नम्मक 1 टीसपून, लालमिच 1 टीसपून, कली मिच 1 टीसपून, और सुखा धन्या, यह भी 1 टीसपून, यह थोड़ा साहरा धन्या है, इसको भी काट लिए, और अनाय दाना 1 टीसपून, तो चलहें है रैसिपी स्टार्ट करते हैं, सबसे प तर दे आलो नाज हो गें अब आम इंदर डालें के दालें दे प्यास बड़ी मिच्चे बड़ें सारी स्पाइस लाट लेंगे तारी चीज़ें डाल ली है तब इने अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखें सारा मेटीरिल अच्छे से मिक्स हो गया है अब आप इनके कटलट्स की शेव दे के बना लें वैसे अगर आप इसकी नमक में चक करनी है तो इस स्टेज पर आप कर सकते हैं मैंने की है मेरी तो माशालला से बिल्कुल परफेक्ट थी यह देखिए अब हमने इसके बनाएंगे आसे कटलेट्स इसी जरह आप सारे बना लें इदे के सारे कटलेट्स के हमने शेप दे दी है इतने मिटिरियल से सिक्स्टीन रेडी हुए है तो अब हम इनको एक लगा के फ्राइए करेंगे पैन में थोड़ा सा ओई डालेंगे इनको फ्राइए करने के लिए एक हमने फैंट लिया है अब कटलेट को इस पर डिप करके तो फ्राइए करेंगे एक साइट से फ्राइए हो गए है अब हम इनकी साइट चेंज करेंगे मीडियूम फ्राइए हम इनको फ्राइए करेंगे अब हम इनको फ्राइए हो चुके हैं अब हम इने प्लेट में निकालेंगे अब हम इनको फ्राइए हैं यह देखें कितना प्यारा गोल्डन कलर आया हैं में यह देखें कटलेट स्टेटी हैं इन्हें आप उदीने की चटनी के साथ खाएं या कैचप के साथ दोनों के साथ दोनों के साथ बहुत अच्छे लगते हैं अगर आपको मेरी यह रैस्पी पसंद आई है तो इसको लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अपना बहुत ख्याल रखिएगा अल्ला आफिस करताइबink मेरी थाण झाले वार यह राच्राइब करें वार इसी क्यारस्ण अभड़ के सी श हाँ जल्ला कि यह खि तद उन्ला आत crime ट्क मेरास् झाला हो इसी पहारो सेंच्छे